सल्मान खान की थ्यूब लाइट इस साल की highly anticipated फिल्मों में से एक थी इसके रिलीज से पहले trade analyst ने कई दुक्के लगाए कहां सभी 700-800 करोड के box office collection की बात कर रहे थे और कहां ये फिल्म मुश्किलों से 100 करोड का आकड़ा पार कर पाई है हलाकि सल्मान खान की बाकी फिल्मों की तरह ना होते हुए ये फिल्म थोड़ी हटके थी इसलिए अगर दूसरे नजरिये से देखा जाए तो ये इस out of the box फिल्म के लिए काफी अच्छा response है वैसे आपको बता दे इस शनिवार यानि अपने 9 डे पर ट्यूब लाइट ने लगभग 2.75 करोड की कमाई की है तो दोस्तों आपकी इस बारे में क्या राय है वेल हमें अपने सुझाव जरूर बताएं और कॉमेंट करना ना भूलें